खबरों के निश्पक्ष विश्लेशन के लिए सब्सक्राइब करें जनतन्तर टीवी एड प्रेस दा बेल आइकन नेवर मिस एनी अपडेट लोगडाउन है पूरा देश संजजी और परेशान हर कोई है क्योंकि लोगडाउन का पालन हम सबको करना है प्रधान मंत्री भी यह अपील कर रहे हैं और उस अपील का असर भी कुछ हद तक हमें दिख रहा है लेकिन लोगों के साथ साथ हम देख रहे हैं कि उत्तर प्रदेशान नहीं है क्योंकि 119 चीनी मिल हमारे जो है उसमें एक चीनी मिल पहले ही बंद हो गई थी वहां गन्ना समाप्त हो गया था प्रतापुर में बाकी 118 चीनी मिले बाकाइदा यथावाच चल रही है और पिराई और वो पिलकुल उसी गती से चल रही है जैसे सामा गई धाने दिनों में चलती है हम लोगोंने ऐक एड़ाईजरी जारी की थी जब इसके बारे में निर्देश प्राप्त हुए थे और मानी मोख्य Beimantree जी के पराप्त हुए तर तदनुसार हम लोगोंने सोशल डिस्टेंसिंग बनाये रखते हुए सब को सैनिटाइस करते उनको सब को लाइन में लगा करके उनके तीन मीटर की दूरी बनाई रखते हुए उनको जो जामा ने था पहले वो अपना ट्रैक्टर ट्रॉली लगाने के बाद एक जगे खड़े होके गप मारते थे वो सब बंद कर दिया गया है और दूरी बनाए रखते हुए इनकी गन्ने की पिराई पुरी सुनिश्चित हो रही है जिस तरह से महामारी पुरे देश में चल रही है लॉकडाउन है पूरा देश मुश्किला हो रही है सर उनको समझाने में क्योंकि यह ऐसा वक्त है यह समझदारी ही सबसे बड़ा हत्यार है ने बिल्कुल ने बहुत बहुत हर मिल का मेरे पास हर मिनिट फोटोग्राफ और वीडियो आ रहे है हमारे जो गन्ना किसान है बहुत जिस दिन से हमने एडवाईजरी जारी किये मिलो में माइक के माध्यम स्पेस पब्लिक एड्रेस सिस्टम के माध्यम से उनको बोला गया और सभी किसान एक एक मीटर की दूरी पे उनके गोले बना दिये गए या उनके बॉक्स बना दिये गए वहीं घड़े हो करके अपना टोकन प्राप्त करके बहुत ही शालिंता के साथ में वो सयोग कर रहे है उनका हाथ दुलवा दिया जाता है सावून से सैनेटाइजर से और हर जगे सैनेटाइजर भी हमने रख लिया क्योंकि मानी मुख्यमांतरी जी के निर्देश पर 41 अभी तक लाइसेंस जारी हो गए आज एक आगरा में 42 लाइसेंस जारी होगा जो सानिटाइजर बनाने के लिए और एक कमी जो आई थी आईसो प्रोपिलिन अलकॉहल जो गुजरात से आता था उसको सब्स्टिटूट हमने इतिल अलकॉहल के माध्यम से करके पिछले 20 तारीक से जब ये बात आई कि सानिटाइजर कमी बजार में हो गई है और अवेलेबल नहीं है तो ततकाल ड्रग लाइसेंस और FL41 का एक्साइस का लाइसेंस दिलवा के हम लोग ने कर दिया है और आज कम से कम 55,000 लीटर पर डे का सानिटाइजर बजने की छमता हो गई है और बहुत निकट में ये 60,000 लीटर की छमता तक चला जाएगा वो 200 ml की अगर बॉटल मान ले तो 3,000,000 बॉटल हमारे तयार हो जाएंगे परती दिन उत्तर प्रदेश में और इसमें पूरे प्रदेश भर में फैला हो गया है लाइसेंस इसका और जो हमारे सानिटाइजर बनाने के है हर छेत्र में पूरवांचल में जिसे गोरकपुर में वहाँ पर है जो पूरवांचल के लिए है लाबाद में लखनो में पांच है तो पूरे प्रदेश में है चार-पांच ऐसे हमारे मंडल है जो बहुत दूरस मंडल है जहां पे नहीं है लेकिन वो जिसे बस्ती में नहीं है तो गोरकपुर से कवर हो रहा है और हम लोगोंने जो चीनी मिल, और सैनेटाईजर बनाने वाले हैं उपलब कराया है जिलाज़ादिकारियों को बलरामपुर में सौ, देड़ सो लीटर निशुलक सैनेटाईजर उपलप कराया है उपलब्द करा दिया गया है और उन विभागों को खास करके स्वास्त और पुलिस विभाग को उपलब्द करा दिया गया है यह निशुल्क में उपलब्द कराया है और अब जैसे राइबरेली में समस्य आईती खतम हो गया है तो वहां के लिए भी विवस्ता कर दी गई है और इसी प्रकार चित्रपूर दाम के लिए, तो पूरे प्रदेश में सानिटाइजर की कही कोई दिक्तत नहीं आएगी, लोगों को परिशान होने की जरूत नहीं है, 100 ml से लेके 200 ml की मातरा में, प्रचूर मातरा में सानिटाइजर उपलब्द रहेगा, और इसका दर भी भारत सरकार ने तेय कर दिया, उसी दर पर लोगों को उपलब्द होगा, किसी को कोई गलत दर पे या महेंगे पे खरीदने के आउशक्ता नहीं है, लेकिन संजर जी काला बाजारी भी बहुत ज़ादा हो रही है, हमने देखा कि मनमाने रेट लिये जा रहे हैं, कुछ लोग तो गलत वाइदा उठा रहे हैं ऐसे वक्त में, जब बहुत ज़ादा जरूरी चीजों की हमें जरूरत है, हम मास्क देखें, सैनिटाइजर कहें, तो इसको रोकने के लिए क्या प्रभावी कदम उठाए जा रहे हैं, क्योंकि ये काला बाजारी रोकना बहुत जरूरी है, सैनिटाइजर को अगर, जी, अगर कोई भी दुकानदार सैनिटाइजर को जो निर्धारित दर है, वो 200 एमेल का 100 रुपिया है, और 200 रुपे में 500 एमेल का है, अगर कहीं पर भी ये जो बारसरकार ने दर निर्धारित किया है, उससे ज़्यादा कोई दर पर करता है, तो उसकी जैसी शिकायत प्राप्त होगी, मानी मुक्रिमांतर जी के स्पशनिर देश है, एसेंशिल कमोडिटीज एक में, उनके विरुत कठोरतम कारवाई की जाएगी और उनको जेल भेजा जाएगा, बिल्कुल ये अच्छी बात है, और ये संदेश पूरे देश में है, संजजजी जाना भी चाहिए, क्योंकि जिस तरह से हम लगातार देख रहे हैं, कई मर्तमा ऐसी खबर भी आते रही है, कि काला बाजारी बहुत जादा होती है, मनमाने रेट लिये जाते हैं, सेनेटाइजर्स और तमाम ऐसे चीज़ों के, जो कि बहुत जरूरी होता है, ऐसे वक्त में कुछ दुकानदार चंद मुनाफे के लिए, किस तरह से काला बाजारी करते हैं हमने देखा, और जाएड तोर पर ऐसे लोगों पर कारवाई भी होनी चाहिए, लेकिन संज़जी लॉकडाउन है, इसमें एक माने मुख्यमंत्री जी हल्प लाइन है, माननी मुख्यमंत्रीजी का हेल्प लाइन अगर कोई भी व्यक्ति को कहीं पर भी इस परकार की शिकायत है तो वो तद्काल माननी मुख्यमंत्रीजी हेल्प लाइन पर वो कर सकता है जहां पर हमारे 500 बच्चे उसको रेकॉर्ड करके सम्बंदित को सुचित कर रहे है और उनके हिसाफ से फिर कारवाई होगी जी बिल्कुल ये एक अच्छी बात आपने बताई हेलप लाइन नंबर पर कॉल करके आप सीधे शिकायत कर सकते हैं अगर आपको जिस तरह से सैनिटाइजर और मास कहीं पर भी जादा धामों पर लिया जाता है मनमाने रेट पर लिया जाता है संजीड इस बात को बता रहे संजीड लेकिन एक चीज़ हम देख रहे हैं कि हमने भी कुछ दिन पहले खबरें भी देखी लॉकडाउन के बाद बताये जा रहा कि जो गणना चिलाई के लिए जो किसानों को मजदूर नहीं बिल रहे हैं, इस वज़ये से वो गणना नहीं चिल पारे हैं, तो सवाल है कि सरकार किसानों को गणना अपूर्थी में चूट दे रहे हैं क्या? फिलाल उनके अपूर्थी करने के लिए दिखे, अगर कहीं पे किसान को चीलने में देर हो रहा है तो हमारे यां सिस्टम already है जी कि उसको हायल परची कैते हैं उनको जो हम पांस दिन का समय देते हैं तो उसको फिर पुना जो परची है उसको रीवैलीडेट कर दिया जाता है उसमें जादा से जादा ये लॉक्डाउन पीरेड में अगर कुछ असर आएगा तो चीनी मिले और थोड़े हफता बर अतिरिक चलाई जाएगी लेकिन पूरे गन्ने की पेराई सो निश्चित की जाएगी इसके लिए किसानों को निश्चित रहना चाहिए किसान भी अभी लगातार आपको असंजय जी सुन रहे हैं इस प्रोग्राम को देख भी रहोंगे उनके मन में भी कई सवाल है मैं चाहता हूँ कि एक दो सवाल मैं जायत वर पर उनके भी आपसे लूँ गन्ना मुलिका ये भुक्तान को लेकर समस्या बहुत लंबी आपने भी इस चीज़ को देखा हूगा समय समय पर किसान परिशान रहते हैं सडकों पर उतरते हैं प्रदर्शन तक करते हैं इसके लिए सर्फ क्या प्रयास किये जा रहे हैं और जो समस्या दूसरी किसानों की ये भी रहती जो घड़तौली है उसके प्रभावी नियंत्रण के जिए क्या कदम उठाए गए हैं देखे गन्ना मुलिकान का तो 93,000 करोड के उपर चला गया है और इस साल हम 60 प्रतिशत के ऊपर हमारा गन्ना के सब समस्याओं के बावदूर्द बुक्तान हो रहा है और इसमें कोई डिलाई नहीं होगी और घड़तौली के समन में भी मानी मुख्य मंत्री जी के बहुत सपष्ट निर्देश है और हमारे विभागी मंत्री जी भी उसमें स्वेम मॉनिटरिंग करते है और हम लोगों ने सक निर्देश दिये इधर कईयों के विरुत कारवाईयां हुई है मैं आकड़े आपको बोजल नहीं करना चाहूंगा लेकिन बहुत प्रभावी कारवाई हो रही है कहीं पर भी अगर किसानों को शिकायत होती है तो हमारे जो टोल फ्री नंबर है 1800-121-3203 पे वो कॉल करते है और उस पर उनकी समस्या सुनकर या हमारे पोर्टल पे, फेस्बुक पे, ट्विटर पे वो लिखते है तो उसके हिसाब से हम लोगों सूचना उनलाइन त्वरिज जैसे हमारे पास आता है वो एक सॉफ्ट्वेर के माते में तुरंत DCO, DIPTCC और सेक्रेटरी के पास चला जाता है उसके समाधान के लिए बिल्कुल ये अच्छी बात है समाधान होना चाहिए क्योंकि किसान इस देश का परिशान ना हो इसलिए सरकार भी समय समय पर प्रियास करती रही है चीनी मिलों के अगर हम बात करें एक आकड़ा है मेरे पास अगर मैं घलत हूँ तो आप दुरूस करिएगा संजय जी मुझे क्योंकि 186 करोड रुपे बता जा रहे कि चीनी मिलों पर बकाया है और इसको लेकर भी किसान परिशान है तो इसको लेकर क्या प्रयास किये जा रहे हैं आपकी तरफ से यह किस चीनी मिलका है यह तो मुझे नहीं मालम है और किस वर्ष का आप बात करें पुरे भारत की बात कर रहे हैं केवल उत्तरप्रदेश की बात कर रहे, जहां तक उत्तरप्रदेश का है, उसमें 17-18 का पूरा भुकतान हो गया है, 18-19 का लगबग पूरा भुकतान हो चुका है, दोनों वर्षों का 99.50 परसेंट भुकतान हो गया जो लगबग 6 पृत पतिशद हैं, और इस साल हमारा 60% बुक्तान हो जुका है किया है और समय समय पर उस पर ध्यान भी दिया बहुत-बहुत शुक्रिया संज़ जुड़ने के लिए इस चर्चा में फिलाल आजके लिए इतना ही लेकिन जनतन ठीपी पर खबरें लगातार जारी रहेंगे नमस्कार खबरों के निश्पक्ष विशलेशन के लिए सब्सक्राइब करें जनतन्तर टीवी और प्रेस्ट बेल इकल नेवर मिस अप्डेट